हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ETgyan यूट्यूब चैनल में। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं flipkart पे आप अपने seller score को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। flipkart पे सेल्स को अगर इंक्रीज़ करना है तो आपको seller score पे ज़रूर ध्यान देना होगा। seller score अगर आपका अच्छा होता है तो आपकी प्रोडक्ट की सेल बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। इसलिए अगर आपको अपने प्रोडक्ट की सेल को इंक्रीज़ करना है तो आपको अपना seller score भी अच्छा करना होगा। seller score को अच्छा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपको अच्छी ग्रोथ चाहिए flipkart पे। तो तो चलिए हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कैसे आपको seller score इंक्रीज़ करना है। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। हम इस चैनल पे ऐसे ही ई कॉमर्स मार्केट प्लेस से रिलेटेड वीडियोस को लाते रहते हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और चैनल पे और भी वीडियोस हैं ई कॉमर्स मार्केट प्लेस से रिलेटेड, आप उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिए। अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है मुझे अभी तक तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। और आपकी कोई क्वेरीज है ऑनलाइन मार्केट प्लेस से रिलेटेड तो आप मुझे डीएम करके पूछ भी सकते हैं। तो चलिए हम अपनी वीडियो की तरफ आते हैं। तो ग्रोथ टैब में जाने के बाद आपको परफॉर्मेंस पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप परफॉर्मेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको seller score दिख जाएगा। seller score जो होता है वो पांच मैट्रिक्स पे होता है, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहला होता है product quality, फिर उसके बाद होता है प्रोडक्ट जो return होता है उस पर, फिर उसका सर्विस क्वालिटी, और फिर dispatch ब्रीच, और फिर होता है फुलफिलमेंट वाला। तो इसमें पांचों में आपकी जो seller score होता है इन पांचों से डिसाइड होता है। तो सबसे पहली जो चीज़ होती है product quality. तो आपको जो अपना प्रोडक्ट का क्वालिटी रखना है वो ज़्यादा अच्छा से अच्छा रखना है, और आपको कोशिश करना है कि customer आपके प्रोडक्ट पे अच्छे से अच्छा रिव्यू दे, मतलब नेगेटिव रेटिंग ना दे। तो ये आपको रखना है। आपको ये कोशिश करनी है कि आप अच्छा से अच्छा प्रोडक्ट customer को भेजें। जब आप अच्छा प्रोडक्ट customer को भेजेंगे तो customer ज़्यादातर आपको अच्छी रेटिंग देगा। ये आपके हाथ में पूरी तरीके से नहीं है, लेकिन आप फिर भी अपनी तरफ से कोशिश कर सकते हैं कि आप customer को अच्छा प्रोडक्ट भेजें जिसकी वजह से customer आपको अच्छी रेटिंग दे। आप यहाँ पे अपने प्रोडक्ट की रेटिंग्स को भी देख सकते हैं, जैसे कि आपको किस प्रोडक्ट पे कितनी रेटिंग मिली है, किस पे नेगेटिव रेटिंग मिली है, उस हिसाब से उसको इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। दूसरा जब आता है वो आता है customer रिटर्न्स। ये आपके हाथ में नहीं होता। ये अगर आप अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट भेजते हैं तो ज़्यादातर customer return नहीं करते, लेकिन आपको customer return आता है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि आपको किस वजह से return आ रहा है और क्यों return आ रहा है और किस किस रीजन से return आ रहा था। आप देख सकते हैं यहाँ पे मिस शिपमेंट और यहाँ पे डिफेक्टिव product, quality इशू, ये सारी चीज़ें होती हैं जो रिटर्न्स के मेन रीज़न होते हैं। तो आपको इन चीज़ों पे ध्यान देना है। उसके बाद जो आता है सर्विस क्वालिटी। सर्विस क्वालिटी के अंदर ये आता है कि आपका जो प्रोडक्ट, आप जो कैंसिलेशन करते हैं वो बिल्कुल ना करें। दूसरा late dispatch, आपको जो प्रोडक्ट है वो मतलब ज़्यादा late नहीं जाना चाहिए और fast fulfilment होना चाहिए। मतलब अगर आप अपने प्रोडक्ट को फास्ट फुलफिल करते हैं तो आपका जो seller score है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। तो ये ऐसे कुछ पांच मैट्रिक्स हैं जिन पे आपको ध्यान देना होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपको ये वीडियो अच्छी तरीके से समझ में आई हो। आपकी कोई भी क्वेश्चन है आप मुझे comment करिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी।